जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं ठीक होंगे। देखिए दोस्तों, रेलवे में एक बहुत ही बड़ी भर्ती निकल के आ रही है। जी बिल्कुल, आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों, railway ALP technician. ALP का मतलब होता है असिस्टेंट लोको पायलट। रेलवे में जो ड्राइवर होते हैं, जो ट्रेन को चलाते हैं, इंजन में जो बैठे रहते हैं, आपने देखा होगा, वो जो ड्राइवर होते हैं, जब नया नया वो ज्वाइन करते हैं तब उनको कहा जाता है एएलपी, असिस्टेंट लोको पायलट। और धीरे धीरे पांच साल आठ साल बाद वो जब पुराने हो जाते हैं तब वो बनते हैं लोको पायलट, मेन ड्राइवर हो जाते हैं, लोको पायलट बन जाते हैं। लेकिन ज्वाइन करते वक्त वो क्या होते हैं, एएलपी होते हैं। और ज्वाइन करते वक्त उनको पैसेंजर ट्रेन चलाने के लिए बिल्कुल भी नहीं दिया जाता है, उनको मालगाड़ी चलाना होता है। तो उसी एएलपी पोस्ट के लिए दोस्तों वैकेंसी निकल के आ रही है। एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट और टेक्नीशियन के पद पर बम्पर भर्ती निकल के आ रही है रेलवे की तरफ से। ठीक है दोस्तों, सीधी सी भाषा में कहें तो ट्रेन के ड्राइवर के पद पर बम्पर भर्ती निकल के आ रही है। और कौन कौन इसको भर सकता है सारा ए टू जेड बताएंगे। और सिर्फ रेलवे ही नहीं दोस्तों, जितना भी सेंट्रल डिपार्टमेंट है, जितना भी सेंट्रल मिनिस्ट्रीज है, उस सभी विभागों में बम्पर से बम्पर भर्ती निकल के आने वाली है। क्योंकि 2024 में दोस्तों इलेक्शन है और सरकार जो है एकदम मिशन मोड में सभी विभागों में जितने भी पद खाली हैं सबसे ब्यौरा मांग रहा है कि इतना कहां खाली है, कहां खाली है, आप बताइए। और फिर फ्रेश बहाली निकलेगा और 2023 तक फाइनली सबको ज्वाइन करा देगा। और उन सभी विभागों में सबसे बड़ा जो विभाग है, जो सबसे बड़ा वैकेंसी निकालेगा, वो है हमारा इंडियन रेलवे। ठीक है, तो इंडियन रेलवे में सिर्फ एएलपी ही नहीं, एएलपी के साथ साथ ग्रुप डी, एनटीपीसी, टीटी और भी बहुत तरह का वैकेंसी निकलने वाला है। तो एक एक करके अलग अलग वीडियो इस चैनल पर आप लोगों को हम दे देंगे। तो आज हम लोग मेनली बात करेंगे कि railway ALP Technician की जो वैकेंसी आ रही है उसको कौन कौन भर सकता है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, सारा ए टू जेड समझाएंगे। ध्यान दीजिए दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे पद। पोस्ट का नाम क्या है, ALP Technician. पद तो पहले ही हम बता चुके हैं, एएलपी का मतलब होता है असिस्टेंट लोको पायलट। ठीक है, देखिए कुल पद की बात करें दोस्तों, टोटल कितना सीट के लिए वैकेंसी लगभग निकलने वाला है, तो लगभग आपका सीट रहेगा 50 से साठ हजार के बीच लगभग, यानी अप्रोक्स मान के चलिए कि 60,000 आपका वैकेंसी इसी पोस्ट के लिए होने वाला है। और दूसरी जो सबसे बड़ी वैकेंसी आएगी वो होगी रेलवे ग्रुप डी की। ठीक है, और बाकी एनटीपीसी, टीटी इन सभी के लिए कुछ कुछ कम कम पद निकलेगा, बीस हजार, पच्चीस हजार, लेकिन सबसे ज्यादा वैकेंसी इनका है, क्योंकि ये एलपी का जो वैकेंसी है वो 2018 में निकला था, इसके बाद आपका अब यह वैकेंसी निकल रही है। समझ में आ गया? तो लगभग साठ हजार आपका सीट होने वाला है, ये घट भी सकता है और बढ़ भी सकता है।
फी का बात करेंगे, इसको भरने में कितना पैसा आप लोगों को देना पड़ेगा, तो देखिए जनरल और ओबीसी वाले, जनरल कैंडिडेट और ओबीसी कैंडिडेट, इनको लगता है पांच सौ रुपया। और रेलवे का नियम आप लोगों को पता है कि एग्जाम में बैठने पर पैसा जो वापस मिल भी जाता है, जैसा कि आप लोग पिछला यदि रेलवे एग्जाम दिए होंगे तो आइडिया होगा आपको। एससी एसटी और पीएच कैंडिडेट हैं तब आपको ढाई सौ रुपये इस पे पेमेंट देना पड़ेगा और ऑल कैटेगरी की महिलाओं को भी ढाई सौ पेमेंट देना पड़ेगा। महिलाएं भी ट्रेन की लोको पायलट बन सकती हैं, इस पे कोई टेंशन वाली बात नहीं कि महिला है तो हम नहीं भरेंगे, बिल्कुल नहीं। आप महिला हैं या पुरुष हैं जरूर इस फॉर्म को भरेंगे दोस्तों, ठीक है। और आने वाला सबसे बेस्ट वैकेंसी में से ये एक होने वाला है। यदि एप्लीकेशन फॉर्म भरते भरते कुछ गलत हो गया, कुछ मिस हो गया, नाम का स्पेलिंग वगैरह में गलती हो गया, एड्रेस भरने में गलती हो गया, तो उसको आप सुधार सकते हैं सौ रुपया पेमेंट करके। सौ रुपया फाइन आपको देना पड़ेगा और आप एप्लीकेशन फॉर्म में करेक्शन भी कर सकते हैं। समझ में आ गया? कब से अप्लाई होगा ये भी हम इस वीडियो में बताएंगे, ध्यान दीजिए। एज लिमिट की बात करेंगे, उम्र सीमा कितना से कितना तक होना चाहिए तब आप भर सकते हैं। तो जनरल वाले अठारह से तीस साल, जनरल कैंडिडेट अठारह से तीस साल, ओबीसी को तीन साल का छूट मिलता है तो अठारह से तैंतीस साल, और यदि आप एससी एसटी हैं तब आपको पांच साल का छूट मिलेगा अठारह से पैंतीस साल, ठीक है। ये हो गया एज लिमिट का फंडा। यहां तक आप लोगों को उम्मीद है समझ में आ गया होगा, ठीक है। और अभी दोस्तों आप लोगों को हम प्रूफ भी दिखाएंगे कि ये वैकेंसी निकलने वाली है। आप लोग कहोगे कि सर ऐसे ही वीडियो बना दे रहे हो, आपको हम प्रूफ के साथ दिखाएंगे, लेकिन वीडियो को आप लोग कंटिन्यू देखते जाइए। वीडियो के बीच में आपको हम प्रूफ भी दिखाएंगे कि वैकेंसी बहुत जल्द आने वाला है। देखिए योग्यता का बात करेंगे, क्या क्या योग्यता चाहिए, तो योग्यता दो तीन प्रकार का है, आप इसको ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए, देख करके मत चल जाना, पहले समझ लो हम क्या बोल रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे, इस पे दो तरह का पोस्ट आप लोगों को पता होगा, एक है एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट, दूसरा है टेक्नीशियन, ठीक है। तो एएलपी वाला जो पोस्ट है उस पे क्या मांगता है, टेंथ पास होना चाहिए, कितनों परसेंटेज और किसी भी बोर्ड से है तो चलेगा। टेंथ प्लस आपका आईटीआई होना चाहिए किसी भी ट्रेड में, इलेक्ट्रीशियन में है, फिटर में है, वेल्डर में है, कुछ भी है, टेंथ के साथ आपका आईटीआई होना चाहिए किसी भी ट्रेड में एएलपी पोस्ट के लिए। और यदि आपका आईटीआई नहीं है, यदि आपने आईटीआई नहीं किया है तो आपका क्या होना चाहिए, डिग्री होना चाहिए या फिर डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियरिंग में। डिग्री मतलब जैसे आपने बीटेक कर रखा है तो आईटीआई का कोई जरूरत नहीं है, आप इसको भर सकते हैं। टेंथ के बाद या फिर ट्वेल्थ के बाद आपने कोई डिप्लोमा कोर्स कर रखा है तो आप भर सकते हो, जैसे कि पॉलिटेक्निक वगैरह हो गया, तो कोई भी टेक्निकल डिग्री है तो आप इस पे अप्लाई कर सकते हो। डिग्री है या डिप्लोमा है इंजीनियरिंग में तो आप भर सकते हो। और यदि ये सब नहीं है तो टेंथ के साथ आपका आईटीआई सर्टिफिकेट होना जरूरी है एएलपी पोस्ट के लिए। समझ में आ गया। टेक्नीशियन पोस्ट की यदि बात करेंगे तो टेक्नीशियन में टेन प्लस टू चाहिए, उसमें भी आपका पीसीएम होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आपका टेन प्लस टू में होना चाहिए यदि आप टेक्नीशियन पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तब।
समझ में आ गया? तो यदि आपके पास, ध्यान दीजिएगा, आईटीआई है तो आप दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और यदि आपके पास आईटीआई नहीं है तो आप सिर्फ इस वाले पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे। समझ में आ गई मेरी बात? कोई दिक्कत है यहां पर? चलिए इसके बाद बात करेंगे इसका सिलेबस क्या रहता है दोस्तों, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। इस पे पहले आपका होगा सीबीटी वन और फिर होगा आपका सीबीटी टू। सीबीटी मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, यानी कंप्यूटर पर आपका ऑनलाइन इस पे परीक्षा लिया जाएगा रेलवे के द्वारा। देखिए सीबीटी वन की बात करें तो ये सिर्फ क्वालिफाइंग होता है, इस पे केवल आपको पास करना होगा, इसके कट ऑफ को क्लियर करके सीबीटी टू में आप जा सकते हैं। देखिए सीबीटी वन के सिलेबस की यदि बात करें तो इस पे टोटल पचहत्तर क्वेश्चन पूछता है, पचहत्तर क्वेश्चन रहेगा, टाइम मिलेगा आपको साठ मिनट, जिसको दूसरी भाषा में कहेंगे एक घंटा, और वन बाय थर्ड की आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी, यानी तीन क्वेश्चन को गलत करने पर एक नंबर आपका कट जाएगा। समझ में आ गया? इसके बाद ये जो पचहत्तर क्वेश्चन आएगा ये कहां कहां से पूछे जाएंगे, ध्यान दीजिए। सबसे पहले आपका रहेगा रीजनिंग, रीजनिंग से रहेगा बीस क्वेश्चन, इसके बाद रहेगा मैथमेटिक्स, इससे रहेगा बीस क्वेश्चन, इसके बाद है आपका साइंस, इससे रहेगा पच्चीस क्वेश्चन, और जीके और करंट अफेयर्स इससे रहेगा दस क्वेश्चन। तो बीस बीस कितना हो गया, चालीस, चालीस और बीस पैंसठ, पैंसठ और दस पचहत्तर क्वेश्चन आपका सीबीटी वन में आएगा। टाइम मिलेगा एक घंटा, एक बटा तीन का नकारात्मक मार्किंग आपका इस पे होने वाला है। तो यहां तक सीबीटी वन समझ गए आप लोग। चलिए अब बात करते हैं सीबीटी टू के बारे में। तो सीबीटी टू में दो पार्ट हैं, एक है पार्ट ए और दूसरा है पार्ट बी। पार्ट ए जो है इसी पे आपका मेरिट बनेगा, पार्ट बी आपका ट्रेड टेस्ट होगा। आईटीआई आप जिस भी ट्रेड में कर चुके हैं, जैसे इलेक्ट्रीशियन में किए हैं या फिटर में किए हैं, उस ट्रेड का स्पेशल आपका एग्जाम होगा। तो पार्ट ए की बात करेंगे तो इस पे सौ क्वेश्चन आपसे पूछेगा, नब्बे मिनट टाइम देगा, नब्बे मिनट मतलब डेढ़ घंटा आपको टाइम मिलेगा। आपका मैथ से रहेगा पच्चीस क्वेश्चन, रीजनिंग से पच्चीस क्वेश्चन, जीके और जीएस रहेगा दस क्वेश्चन, और साइंस और इंजीनियरिंग से क्वेश्चन रहेगा चालीस क्वेश्चन। अब यहाँ साइंस और इंजीनियरिंग से भी क्वेश्चन आएगा, इंजीनियरिंग के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन इस पे पूछेगा, क्योंकि आप इस पे ट्रेन का ड्राइवर बनिएगा तो आपको टेक्निकल चीजें पता होनी चाहिए, इसलिए साइंस और इंजीनियरिंग के क्वेश्चंस थोड़े से ज्यादा पूछ रहे हैं, ठीक है, चालीस ठो, और इसमें परेशानी सबको होती है, ठीक है, इसलिए कट ऑफ जो है ज्यादा नहीं जाता है, चालीस बयालीस पैंतालीस मार्क्स लाने पर भी आपका सिलेक्शन हो जाता है इस पे, ठीक है दोस्तों। तो ये सीबीटी टू का पार्ट ए हो गया। पार्ट बी का बात करेंगे तो पचहत्तर क्वेश्चन आएगा, साठ मिनट आपको टाइम मिलेगा, इस पे आपका ट्रेड का टेस्ट होगा और ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होता है, मेरिट में ये नहीं जोड़ने वाला है। मेरिट में आपका जुड़ेगा सीबीटी टू का पार्ट ए, सीबीटी टू का पार्ट ए, इसी से आपका मेरिट बनेगा, लेकिन आपको पास सभी को करना जरूरी है, ठीक है दोस्तों। तो ये था सिलेबस। अब बात करेंगे जॉब प्रोफाइल क्या होने वाला है। तो देखिए जॉब प्रोफाइल, अप्लाई डेट, ये सारा चीज अभी हम बताएंगे, ध्यान दीजिएगा।
जॉब प्रोफाइल जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि रेलवे में एएलपी यानी असिस्टेंट लोको पायलट, रेलवे के जो अभी मेन ड्राइवर होते हैं उनका आप असिस्टेंट बन के काम कीजिएगा, धीरे धीरे सीखिएगा। अभी आपको मालगाड़ी वगैरह चलाने के लिए दिया जाएगा और वो भी डायरेक्ट आपको नहीं देगा। सबसे पहले तो आपकी ट्रेनिंग होगी, इसके बाद जो मेन ड्राइवर होते हैं लोको पायलट उनका आप सहायक बनेंगे, उनके साथ रहेंगे, देखेंगे, सीखेंगे कैसे होता है, प्रैक्टिकली करेंगे। इसके बाद धीरे धीरे पुराना होने पर 8-10 साल हो जाने पर आपको मेन ड्राइवर बनाएगा। सीधा आपको पैसेंजर ट्रेन चलाने के लिए नहीं दिया जाएगा, क्योंकि ट्रेन में लाखों पैसेंजर बैठे रहते हैं, उनकी जान के साथ आप खिलवाड़ नहीं कर सकते। आप जो है पहले मालगाड़ी चलाएंगे, धीरे धीरे पुराने होने पर जब आपका अनुभव ज्यादा हो जाएगा तब आपको पैसेंजर ट्रेन चलाने के लिए इस पे दिया जाएगा। समझ में आ गया? तो ये हो गया जॉब प्रोफाइल। और बाकी जॉब प्रोफाइल, अब ट्रेन का लोको पायलट का जॉब प्रोफाइल क्या होता है, 8 घंटे की जॉब होती है और सैलरी इस पे काफी अच्छी खासी आपकी होने वाली है। अप्लाई डेट की बात करेंगे दोस्तों तो ध्यान दीजिएगा, 2024 में लोकसभा का इलेक्शन है, इसलिए सरकार जो है मिशन मोड में है। हर विभाग में, हर मंत्रालय में बम्पर भर्ती निकल के आने वाली है। तो ये जो है दोस्तों ध्यान दीजिएगा, मार्च और अप्रैल, मार्च अप्रैल 2023 में ये वैकेंसी आपका आ जाएगा। तो आप लोग फुल्ली बुक्स लेकर के एक अच्छा सा मॉक टेस्ट लेकर के रेगुलर प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए। इस डेट तक आपका एप्लीकेशन फॉर्म आने की संभावना है। हो सकता है एक दो महीना इधर उधर हो जाए, क्योंकि गवर्नमेंट का काम आप जानते ही हैं, तो आगे पीछे हो सकता है, लेकिन इतने डेट में आने की मैक्सिमम संभावना है। ठीक है, रेगुलर अपडेट्स की बात करें तो इस चैनल पर आप लोगों को रेगुलर अपडेट मिलेगा, रेलवे से संबंधित हर प्रकार की जानकारी मिलेगी। तो आप लोग चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को दबा के रखिएगा, ताकि हम जैसे ही नया वाला वीडियो अपलोड करेंगे आप तक वह वीडियो पहुंच जाएगा। ठीक है, तो रेगुलर अपडेट के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके बाद सैलरी की बात करें तो सैलरी आपको जो है हम स्क्रीन में दिखा रहे हैं, इतनी आपकी सैलरी होगी। This is your initial payment, ये आपका फाइनल पेमेंट नहीं है। धीरे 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 जैसे जैसे आप पुराने होते जाएंगे आपके वेतन में एक अच्छा खासा इंक्रीमेंट यानी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। ठीक है, पोस्टिंग की बात करें दोस्तों तो ध्यान दीजिएगा, आपकी पोस्टिंग वही होगी जिस भी जोन से आप अप्लाई करोगे उस जोन में आपकी पोस्टिंग होगी। 8 घंटे की आपकी ड्यूटी होगी, 8 घंटा आप उसको ड्राइव करेंगे और जहां आपके 8 घंटे खत्म हो जाएगी फिर आपको दूसरा वहां पे आपको इंजन दे देगा, दूसरा ट्रेन चलाने के लिए दे दिया जाएगा। समझ में आ गया? देखिए दोस्तों, आप स्क्रीन में देख सकते हैं कि रेलवे देश भर में 1.5 लाख पदों पर भर्तियां करेगा। 3 लाख पद खाली। 3 लाख इसलिए लिखा दोस्तों क्योंकि आधा पद पर अभी एग्जाम चल रहा है, ग्रुप डी का, एनटीपीसी का एग्जाम हो गया, उसको हटा करके 1.5 लाख पदों पर फ्रेश बहाली होने वाला है। ठीक है, और ऊपर में देख सकते हैं कि सभी भर्तियां प्रमोशन, भर्ती और प्रमोशन अगले अप्रैल तक पूरे होंगे, ध्यान दीजिएगा। और आगे यहां पर क्या लिखा हुआ दोस्तों ध्यान से देखिए कि मार्च अंत तक होंगी नियुक्तियां। ठीक है, देखिए दोस्तों, इस पे लिखा है कि रेलवे अगले पांच महीने के भीतर, ध्यान से सुनिए, रेलवे अगले पांच महीने के भीतर यानी अप्रैल 2023 से पहले पूरे देश में प्रमोशन और नई नियुक्तियों से तीन लाख से अधिक पदों को भरने जा रहा है। ठीक है, जिसमें 1.52 लाख नई भर्तियां होंगी। फिर से देख लीजिए, 1.52 लाख नई भर्तियां होने वाली है। चलिए आपको बोर्ड में हम सारा चीज समझाते हैं। और ये जो न्यूज़पेपर है दोस्तों, यहां पर देखिए ध्यान से, बिलासपुर लिखा हुआ है। बिलासपुर के दैनिक भास्कर में ये न्यूज दिया गया है और बिहार के पटना के न्यूज़पेपर में भी ये न्यूज दिया गया है। और मिशन मोड में रेलवे में भर्ती होने वाला है। तो अब बात करें वैकेंसी कब आ रही है, तो मार्च अप्रैल 2023 में इसकी वैकेंसी आ रही है। और इसके साथ साथ railway group D, railway NTPC, railway में टीटी की बम्पर भर्ती आएगी। सारा ए टू जेड अपडेट इस चैनल पर मिलेगा, तो आप लोग चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और किसी भी प्रकार की कोई क्वेरीज हो, कोई क्वेश्चन पूछना हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आपके कमेंट का मैक्सिमम रिप्लाई देने का पूरा कोशिश करेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।